मिथुन रासी वालों का आजी का रासी फल्ल यणी की 23 अक्टूबर 2020 का रासी फल्ल लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 23 अक्टूबर 2020 के पंचांग के बारे में आजी तिथी है सप्तमी नक्छत्र है उत्तरा साधा पक्छ है सुकल पक्छ दिन है सुक्र बार आजी के दिन सुर्य उदे का समय है 6 बजिके 27 मिनट में सुर्य अस्त का समय है 5 बजिके 43 मिनट में आजी का दिन काल है इग्यारह घंटे पंदरह मिनट अंठाबन सेकेंड का महिना है अस्विन रितू है है मन्त आजी के दिन सुभ समय शुरू होता है ग्यारह बज के पंच मिनट अम से बारह बज के अठाइस मिनट पी अम तक असुभ काल सुरू होता है आठ बज के बेयालीस मिनट अम से नौ बज के सताइस मिनट अम तक राहुकाल सुरू होता है दस बज के चालीस मिनट अम से बारह बज के पांच मिनट पी अम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आपके आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चेनल को सबस्क्राइब कर दें इस वीडियो के नीचे हर हर महादेब कमेंट कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प्रयास करें सबसे पहले मैं आप से बात करने वाला हूँ आपके सिक्षा के बारे में मित्रों सिक्षा के दृष्टी को उनसे आपका समय सामानने रहेगा आजिके दिन आप में से बहुत से जातक बहुत से दर्सक सिक्षा के छित्र में अपने समय का दृप योग करने वाले हैं लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आने वाले समय के दोरान पढ़ाई लिखाई के छित्र में आपका शमय आपका भाग आपका शाथ दे तो समय के स्वास्त की बात करें तो स्वास्त के दृष्टी कौन से आपका शमय बहुत ही जियादा बिहतर और सांदर है दोस्तों आप में से जो भी दर्सक जो भी जातक आज से पहले बीमार थे जिनका स्वास्त साथ नहीं दे रहा था तो आज के दिन आप चिंता बिलकुल भी ना करे क्योंकि आज आपके शुवास्त के मामलों में कही कोई पड़ेशानी नहीं होगा लेकिन अगर आपके घर पड़ीबार की बात करें तो घर पड़ीबार के दृष्टी कोन से आपका शमय आपका शात नहीं देगा दोस्तों आज से पहले अगर आपके घर पड़ीबार में कहीं कोई पड़ेसानी कहीं कोई शमस्या था तो उस पड़ेसानी को उस समस्या को आपको खत्म करना होगा अन्येथा आने वाले शमय के दोरान आपके घर पड़ीबार में आपको पड़ेशानी का शामना करना पड़ेगा वैसे अगर आपके प्रेम शंबंध की बात करें तो प्रेम शंबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामान ने तोर पे बहुत जियादा विहतर और सांदर है तो इसके बाद बात करते हैं आपके आज के दिन के अनोखे टोटके भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक के बारे में मित्रों आज आपके लिए भाग्य साली अंक है नो यानी की नाइन आज आपके लिए भाग्य साली रंग है क्रीम और सफेद दोस्तों आज के दिन अपने समय को बहतर और सांदार बनने के लिए एक टोटका है उस टोटके को आपको आजमाना होगा टोटका बहुत ही जैदा सामाननी है आज के दिन आपको करना क्या है जो महिला बिधवा हो उस बिधबा महिला की आपको शहायता करनी है अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला समय सांदार हो जाएगा तो इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें इस वीडियो को आप हर जगह सेर कर दें धन्यवाद